हेलो बच्चों, आज हम लोग देख रहे हैं one one function के बारे में और चेक इसको कैसे करेंगे, इसको प्रूव कैसे करेंगे, फिर मेनी वन फंक्शन क्या है उसको देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहले हम लोग one one function से। one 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 function क्या है पहले इसको देखना है। तो देखिए कंडीशन क्या है इसमें कि अगर ऑल मेंबर्स ऑफ डोमेन, ठीक है, हैव यूनिक इमेज। डोमेन का मतलब फर्स्ट सेट, अगर फर्स्ट सेट के पास यूनिक इमेज है, ठीक है, तो हम लोग उसको वन वन बोलेंगे। ठीक है, यूनिक इमेज है तो हम उसको वन वन बोलेंगे। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं इमेज होता है किस इधर वाला मेंबर्स, जैसे अगर हम बोलेंगे तो वन का इमेज फोर, टू का इमेज फाइव, थ्री का इमेज सिक्स, तो image of one two three हो गया। अब आप देख सकते हैं क्लियरली हमको दिख रहा है यहाँ पे कि वन टू थ्री का जो इमेज है, ठीक है, वन टू थ्री का जो इमेज है वो यूनिक है। यूनिक का मतलब अलग अलग है, तो हम बोलेंगे क्या कि ये एक one one function है। ठीक है, अब कुछ टर्म्स इसमें ध्यान रखना है हमको। टर्म्स क्या है, तो अगर फंक्शन ए टू बी है और वन वन है वो, तो एन बी ग्रेटर इक्वल होगा एन ए। एन बी का मतलब बी में कितना मेंबर है, ठीक है, बी में कितना मेंबर है, और एन ए का मतलब ए में कितना मेंबर है। तो बी का मेंबर हमेशा ए के मेंबर से, ठीक है, मतलब इधर ए हो गया इधर बी हो गया, तो बी का मेंबर हमेशा ए के मेंबर से ज़्यादा होगा। ठीक है, तो, तो नेक्स्ट फिर क्या है कि अगर हमको one one function का नंबर फाइंड करना है, कितना one one function बन सकता है, तो इसके लिए फॉर्मूला यूज होगा N B permutation N A. ठीक है, N B permutation N A. इसमें आप नंबर्स पुट करके फाइंड कर सकते हैं ए टू बी कितना one one functions हम बना सकते हैं। ठीक है, ये हो गया आपका one one function क्या होता है वो, जिसके पास यूनिक इमेज है डोमेन के पास तो वो one one function है। नेक्स्ट इसको चेक कैसे करेंगे, तो चेक करने के लिए मेरे पास बहुत सारा टाइप्स है। जैसे पहला जो होता है वो होता है कि हम इसको graph से चेक कर सकते हैं। ठीक है, check one one function by graph. Graph से कैसे चेक करेंगे, तो इसके लिए कंडीशन क्या है कि हम लोग एक लाइन ड्रॉ करेंगे पैरेलल टू एक्स एक्सिस। अगर ये लाइन कर्व को वन पॉइंट पे काटता है तो उसको बोलेंगे one one function, अदरवाइज क्या बोलेंगे उसको मेनी वन फंक्शन। जैसे देखिए कुछ एग्जांपल्स है यहाँ पे दिखाया हुआ है।
ठीक है, कुछ एग्जाम्पल से यहाँ पे दिखाया हुआ है, कुछ एग्जाम्पल से यहाँ पे दिखाया हुआ है। देखिए यहाँ पे जैसे graph ड्रॉ किया हुआ है, हम क्या करेंगे इसको चेक करने के लिए एक लाइन ड्रॉ करेंगे पैरेलल टू एक्स एक्सिस। ये देखिए सिर्फ एक ही पॉइंट पे काट रहा है इसको, देख लीजिए यहाँ पे एक पॉइंट अगर काट रहा है तो function कैसा होगा, वो वन वन होगा। अगर यहाँ पे देखिए उसी तरह से ये क्या हो गया, तो ये मोर देन वन पॉइंट पे काट रहा है, यहाँ भी काट रहा है, यहाँ भी काट रहा है, तो ये वन वन नहीं होगा। अगर वन वन नहीं है तो आप इसको मेनी वन बोल सकते हैं। सेम देखिए इस यहाँ भी चेक करके दिखाया हुआ है, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ किए, ये देखिए आपको मोर देन वन पॉइंट्स पे काट रहा है, तो ये वन वन नहीं है। यहाँ देखिए एक ही बार कटा तो ये वन वन है। तो ग्राफिकली इस तरह से आप इसको चेक कर सकते हैं। ठीक है, ये हो गया ग्राफिकली इसको चेक करना। नेक्स्ट है, आप इसमें वैल्यूज पुट करके भी चेक कर सकते हैं। ठीक है, कैसे, तो देखिएगा यहाँ पे कुछ कंडीशंस हम लोग ध्यान रखेंगे इसमें, जिससे आप चेक करने में इजी हो आपको। कंडीशंस क्या है, तो अगर कोई function आपका लिखा हुआ है और उसका इधर डोमेन होता है और इधर को डोमेन होता है, तो हमको वन वन चेक करने के लिए उसका डोमेन देखना होता है। तो अगर डोमेन नेचुरल नंबर है तो कोई भी दो नेचुरल नंबर पुट कर दीजिए एक्स के जगह पे। ठीक है, एट एक्स, एक्स के जगह पे कोई भी दो नेचुरल नंबर। अगर डोमेन नेचुरल नंबर नहीं है, कोई और है, रियल हो, रेशनल हो, इंटीजर हो, ठीक है, तो क्या करना है, कोई भी दो नंबर पुट कर लेना है सेम, ठीक है, लेकिन उसका साइन अपोजिट होना चाहिए। साइन अपोजिट से मतलब क्या हो गया कि अगर वन है तो माइनस वन यूज़ करेंगे, अगर हम टू करेंगे तो दूसरा माइनस टू यूज़ करेंगे। तो कोई भी हो, वैल्यू सेम लेकिन साइन अपोजिट। ठीक है, पुट करने के बाद अगर सेम वैल्यूज दे रहा है, ठीक है, पुट करने के बाद अगर सेम वैल्यू है उसका, दोनों का आ रहा है, तो वो वन वन नहीं है। ठीक है, पुट करने के बाद अगर सेम वैल्यूज दे रहा है तो वन वन नहीं है। अगर पुट करने के बाद डिफरेंट वैल्यूज दे रहा है तो वन वन है। ठीक है, तो ये वैल्यूज पुट करेंगे पहले, अगर सेम दिया तो वन वन नहीं है, डिफरेंट दिया तो वन वन है। इसको एग्जांपल्स देखिए और क्लियर हो जाएगा। जैसे एक क्वेश्चन है यहाँ पे, एफ एक्स दिया हुआ है और ये दिया, उसका डोमेन देख लीजिए नेचुरल नंबर है। तो हम क्या देखें अभी, नेचुरल नंबर अगर है मेरे पास तो हम कोई भी दो नेचुरल नंबर पुट कर देंगे। यहाँ देखिए कोई भी दो नेचुरल नंबर पुट हो गया, वन और टू एक्स के जगह पे। ये देखिए यहाँ पे डिफरेंट वैल्यूज़ है, डिफरेंट वैल्यूज़ है तो क्या होगा, function वन वन है, यानी function क्या हो गया, वन वन है। इस तरह से एक और एग्जांपल देखिए, एफ एक्स दिया हुआ है, x square plus one, function real है, तो रियल में क्या कंडीशन था रियल में कंडीशन क्या था, कोई भी दो पुट कर लेना है साइन चेंज करके, तो हम देखिए एक पुट कर लिए वन, एक पुट कर लिए माइनस वन। वैल्यूज़ क्या हो गया, तो वैल्यूज़ यहाँ पे क्या आ रहा है, एक टू, दूसरा भी two, same value. Same value में क्या था, सेम वैल्यू में क्या था, function वन वन नहीं है, तो सेम वैल्यू में function वन वन नहीं है। तो इस तरह से क्या हो जाएगा, क्यों नहीं है, तो सेम ही कंडीशन था, वन और माइनस वन दोनों के पास क्या हो गया, सेम इमेज आ गया। तो कंडीशन क्या है कि अगर हम वैल्यूज पुट करते हैं, अगर सेम वैल्यू आएगा तो वन वन नहीं है, अगर डिफरेंट वैल्यूज आता है तो वन वन है। ठीक है, इसको मेनली यूज करेगा जब आपके पास function में, ठीक है, सिर्फ एक टर्म में वेरिएबल हो, जैसे थ्री एक्स, एक्स स्क्वायर, एक टर्म में अगर वेरिएबल है, ठीक है, बाकी कहीं वेरिएबल नहीं हो, तो आप इसको यूज़ कर लीजिए। ठीक है, ये इजी स्टेप है। अगर एक से ज़्यादा टर्म में वेरिएबल है तो उसके लिए सिंपल तरीका होता है, हम यूज़ करेंगे डिफरेंशिएशन का। ठीक है, तो वहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे चेक करने के लिए डिफरेंशिएशन का। डिफरेंशिएशन वाले से कैसे चेक होगा, तो आपके पास function हो गया y, पहला काम क्या करना है, इसको डिफरेंशिएट कर लेना है। ठीक है, एफ डैश एक्स मतलब इसको डिफरेंशिएट कर लीजिए। उसके बाद डिफरेंशिएट जो आएगा उसको ज़ीरो करके x का वैल्यू फाइंड कर लीजिए। फिर हम लोग एक साइन स्कीम ड्रॉ करेंगे। ठीक है, इस साइन स्कीम में अगर एफ डैश एक्स का साइन, ठीक है, चेंज होता है कहाँ पे, उसके डोमेन में, तो function वन वन नहीं है। ठीक है, एफ डैश एक्स का साइन अगर चेंज हुआ तो function वन वन नहीं है, अगर चेंज नहीं हुआ, ठीक है, अगर चेंज नहीं हुआ तो function क्या होगा, वन वन होगा। ठीक है, स्टेप पहला डिफरेंशिएट, उसको ज़ीरो करना, फिर साइन स्कीम ड्रॉ करना, उसके बाद डोमेन देखना, डोमेन के अकॉर्डिंग ही ये डिसाइड होगा कि function वन वन है या नहीं है। इसको और क्लियर समझने के लिए एक एग्जाम्पल से देखते हैं। जैसे यहाँ पे एक function ले लिया गया, इसको सबसे पहला स्टेप क्या था, डिफरेंशिएट करना। यहाँ देखिए दो क्वेश्चन है, इसका दोनों का डोमेन अलग-अलग है, चेक करना है one one function. तो पहले हम क्या करें, इसको डिफरेंशिएट करें। डिफरेंशिएट क्या हो गया, तो टू एक्स क्यूब का हो गया six x square, fifteen x square का हो गया thirty x, thirty six x का हो गया थर्टी सिक्स, वन तो कांस्टेंट टर्म में हो जाएगा ज़ीरो। ठीक है, वन कांस्टेंट टर्म था, हो गया ज़ीरो। अब सेकेंड स्टेप, सेकेंड स्टेप क्या था, तो एफ डैश एक्स को ज़ीरो करना, तो एफ डैश एक्स को ज़ीरो करते हैं, देखिए एफ डैश एक्स को ज़ीरो करें, क्वाड्रेटिक है फैक्टराइज कर दिया, हमको एक्स का वैल्यू मिल गया। एक्स का वैल्यू मिल गया तो यहाँ पे एक साइन स्कीम ड्रॉ करेंगे, माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी के लिए, बीच में जो वैल्यूज़ आपको मिला है वो लिख लेना है। अब यहाँ पे प्लस माइनस कैसे लिखेंगे, तो x का कोई भी एक वैल्यू लेकर उसको एफ डैश एक्स में पुट कर देना है। जैसे हम x का वैल्यू मान लीजिए ले लिए ज़ीरो, आप कोई भी x का एक वैल्यू ले सकते हैं। अगर हम ज़ीरो इसमें पुट कर दें तो हमको वैल्यू क्या मिलेगा, तो हमको वैल्यू मिलेगा थर्टी सिक्स। ज़ीरो पुट करने पे वैल्यू क्या मिलेगा, थर्टी सिक्स मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे ज़ीरो पुट कर देंगे, यहाँ पे ज़ीरो पुट कर देंगे एक्स के जगह पे, तो सॉल्यूशन क्या मिल गया हमको, थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स कैसा नंबर है, तो थर्टी सिक्स पॉजिटिव नंबर है। तो अब हम लोग देखेंगे कि ज़ीरो कहाँ पर आता है, देखिए ज़ीरो यहाँ पर आएगा, तो हम इस इंटरवल को लिख देंगे पॉजिटिव, जो यहाँ पर हमको मिला था पॉजिटिव। बाकी इंटरवल्स को अल्टरनेट लिख देंगे, नेगेटिव पॉजिटिव इस तरह से करके। ठीक है, अब हमको देखना है अपना डोमेन। ठीक है, साइन समझ गए, एक एक्स का कोई वैल्यू ले लेना है, ठीक है, वो एफ डैश एक्स में पुट कर देना है यहाँ पे, ठीक है, एफ डैश एक्स में पुट कर देना है और उसका साइन देख लेना है। अब जो आप लिए हैं वो जहाँ पर आएगा उस इंटरवल को ये साइन डाल देंगे और बाकी को अल्टरनेट लिख देंगे। ठीक है, ये करने के बाद, ठीक है, ये करने के बाद आपको अब देखना क्या है कि आपका डोमेन क्या है। तो चलिए क्वेश्चन पे वापस आते हैं। देखिए फर्स्ट का डोमेन है फाइव से टेन। अब देखिए कि अपने के लाइन में फाइव से टेन, फाइव कहाँ पर, यहाँ पर होगा, टेन कहाँ पर, इधर ही होगा। अब आप देख सकते हैं फाइव से टेन में साइन तो सेम हो गया पॉजिटिव, तो आपका कंडीशन क्या था कि अगर साइन चेंज नहीं होता है, ठीक है, अगर साइन चेंज नहीं होता है तो ये फंक्शन कैसा है, वन वन है। तो देखिए यहाँ पे साइन चेंज नहीं हुआ फाइव से टेन में, तो ये फंक्शन कैसा हो जाएगा, वन वन हो जाएगा। अब दूसरा, दूसरा हमको क्या दिया हुआ है, ज़ीरो से फोर, दूसरा क्या है, ज़ीरो से फोर। तो अब देखते हैं ज़ीरो से फोर के लिए। अब देखिए ज़ीरो और फोर कहाँ पर है, तो देखिए ज़ीरो कहाँ पर, यहाँ पर लिखा ही है ज़ीरो, फोर कहाँ पर, इधर फोर होगा थ्री के बाद। अब आप देखिए ज़ीरो से फोर में साइन चेंज है ना, इधर पॉजिटिव था, यहाँ पे पॉजिटिव था, यहाँ नेगेटिव है, यहाँ पॉजिटिव है, तो ज़ीरो से फोर में बहुत बार साइन चेंज हो गया। तो कंडीशन क्या था कि अगर साइन चेंज हो गया, ठीक है, अगर साइन चेंज हो गया ठीक है, अगर साइन चेंज हो गया तो फिर हम लोग क्या होगा, ठीक है, अगर साइन चेंज हो रहा है तो फिर क्या हो गया, ये function one one नहीं है, क्योंकि साइन चेंज हो गया, यानी यहाँ पर क्या हो गया, ज़ीरो से फोर में साइन चेंज हो गया, यानी function one one नहीं है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि कौन सा function one one है, कौन सा function one one नहीं है। इसको आपके बुक में और भी क्वेश्चंस होगा, उसको प्रैक्टिस करिएगा इसी तरह से खुद से। अब जहाँ पे आपको प्रूफ करने अगर मिल जाए कि प्रूफ करिए कि function one one है, वहाँ पे क्या करेंगे, तो देखिए प्रूफ के लिए ध्यान क्या रखना है हमको, ठीक है, प्रूफ के लिए f x one equal f x two करेंगे। अगर x one equal x two solve करके आ गया तो function one one है, ये प्रूफ हो जाएगा। इसको यूज़ तभी करिएगा जब क्वेश्चन में लिखा हो प्रूव that या सो that, ठीक है, प्रूव या सो लिखा हो तभी यूज़ करेंगे, ऐसे यूज़ नहीं करेंगे इसको, ठीक है। अब देखिए इसको एक क्वेश्चन से करके दिखाते हैं। जैसे यहाँ पे function लिखा हुआ है, हम क्या करेंगे, f x one equal f x two ले लिए, तो इसमें पुट कर देंगे। एफ एक्स वन क्या हो जाएगा, ये एफ एक्स टू हो गया, ये वन दोनों तरफ से कैंसिल हो गया, बच गया एक्स वन का स्क्वायर इक्वल एक्स टू का स्क्वायर। अब एक्स वन का स्क्वायर माइनस एक्स टू का स्क्वायर इक्वल है ज़ीरो, क्वाड्रेटिक ये फॉर्मूला बन गया a square minus b square का, पुट कर दीजिए a plus b a minus b, a plus b यानी x x one plus x two zero नहीं हो सकता, क्यों, तो डोमेन है नेचुरल नंबर, कोई भी दो नेचुरल नंबर ऐड करके ज़ीरो नहीं आ सकता ये, तो x one minus x two zero हो जाएगा, तो हमको x one equal x two का वैल्यू मिल गया। तो कंडीशन क्या है कि अगर function में x one equal x two मिल गया, अगर हम f x one equal f x two लिए हैं तो ठीक है, f x one equal f x two लिए हैं, proof x one equal x two मिल गया, तो function को क्या बोलेंगे कि ये एक one one function है, ठीक है। लेकिन ध्यान क्या रखना है कि आपको जब प्रूव that या सो that लिखा रहेगा तभी इसका यूज़ करना है, ठीक है। ये हो गया one one function क्या है और कैसे हम लोग इसको चेक करेंगे, by graph, by putting values और बाय डिफरेंशिएशन। और अगर हमको प्रूफ करने बोलता है तो कैसे इसको हम लोग प्रूफ करेंगे, ठीक है। अगर प्रूफ करने बोलता है तो कैसे प्रूफ करेंगे, वो हो गया, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं एक और, वो है मेनी one function. तो मेनी one function में अलग से कुछ याद रखने का आपको ज़रूरत नहीं है, जो function one one नहीं होता है वो मेनी one function होता है।
तो मेनी one function क्या हो जाएगा? तो इसके लिए कंडीशन क्या है कि if more than one have same image, मतलब एक से ज़्यादा, तो एक से ज़्यादा मतलब मेनी का इमेज अगर एक ही है तो function वन वन है, मेनी वन है। ठीक है, जैसे देखिए यहाँ पे आपको दिखाई गया एरो डायग्राम दिखाया गया है। यहाँ पे एरो डायग्राम में वन का इमेज है फोर, टू का फोर, थ्री का फाइव, यानी क्या हो गया, वन और टू का जो इमेज है, ठीक है, वो एक ही है। वन और टू का इमेज क्या हो गया, एक ही इमेज है। तो one and two both have क्या हो गया, सेम इमेज, सेम इमेज, तो function कैसा, मेनी वन। तो इसके लिए अलग से कुछ करना नहीं है, जो function वन वन नहीं है वो सब मेनी वन होता है। तो जैसे आप वन वन चेक करते हैं वैसे मेनी वन चेक कर लीजिए। जैसे देखिए कि एग्जाम्पल यहाँ पे बनाया हुआ है, एफ एक्स इक्वल लिया हुआ है x square plus one, function है रियल से रियल। तो हम लोग को याद है पुटिंग वैल्यूज करके हम चेक करते थे one one function कैसे, तो अगर रियल नंबर है तो हम पुट कर देंगे वन और माइनस वन, देखिए दोनों का वैल्यू सेम, अगर दोनों का वैल्यू सेम तो ये क्या है, वन माइनस वन के क्या हो गया, सेम इमेज है। तो function क्या हो गया, आप इसको not one one बोल सकते हैं। function कैसा है, not one one, या तो आप not one one बोलिए या मेनी वन बोलिए, दोनों का मतलब एक ही है, not one one या फिर मेनी वन, दोनों का मतलब एक ही है। तो इसके अलग से कोई आपको याद रखना नहीं है। वन वन जैसे आप चेक करते हैं, चेक करिए, अगर वन वन नहीं है तो function many one proof हो जाएगा। ठीक है, तो आज हम लोग देख लिए वन वन और मेनी one function के बारे में। नेक्स्ट वीडियोस में हम लोग देखेंगे फिर, अ, जो प्री इमेज के बेसिस पे होता है ऑन टू function और इन टू function, वो क्या होता है, उसको चेक कैसे करेंगे एंड प्रूफ कैसे करेंगे।